आखिरकार सुरेश रहनों को क्यों कहा जाता है मिश्टर आईपियल देखिए क्या है बड़ी वज़ा नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप सब्सक्राइब पूरी अप्डेट बताएंगो सब कुछ इस वीडियो में लेकिन अगर आप भी चाहते हैं कि आईप सुरेश रहना के साथ खेला है दोस्तों आईपियल 2016 और 17 में सुरेश रहना ने गुजरात लाइंस के हिस्सा थे जिसके बाद वह चार बार के चाइंपियन चन्नेश वपर किंग टीम के साथ जूड़े रहें दोस्तों चन्नेश वपर किंग टीम ने जब जब खिताब अप किया है उसमझे सुरेश रहना टीम के में अहम योगदान निभाएं हैं दरसल सुरेश रहना के आकड़ों की बात करें तो उन्होंने आईपियल के इतियास में नव बार एक सीजन में 400 से ज्यादा रन का स्कूर बनाया था लेकिन सुरेश रहना ने पिछले कुछ सालों में आईपियल मकाबले नहीं खेले हैं उन्हें आईपियल 22 के मेगन इलामी में कोई खरिदार नहीं मिला जिसके बाद उन्हें आईपियल में हमेशा के लिए अलविदा कह दिया दोस्तों लेकिन सुरेश रहना के आकड़े साब बताते हैं को मिश्टर आईपियल ऐसे ही नहीं की है जबकि उनके नाम एक स्वा तक भी दर्जव वह दोस्तों मिश्टर आई पील ने अब तक कुल पांसो च्छे चोके लगाए हैं जबकि मिश्टर आई पील ने दोसो तीन छक्के भी जड़े हैं दोस्तों चने सुपर किंग टीम ने आई पील में 2010 के लामाद 2011 और अठा रहता था 21 का खिताब अपने नाम के दोस्तों चने सुपर किंग टीम की इस काम्याबी में सुरेश स्रायन ने अहम योगदान दिया था तो दोस्तों आज की जानकारी इमबफ इतना है इस खबर के बारे में आप अपनी व्यक्तिकत राहें नीचो कॉमेंट सेक्सेन में के मिलते हैं नेच्ट अपडेट के साथ अब तक के लिए नमस्कार